हेलो दोस्तों, नमस्कार। उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं, एक मार्च को जो आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था उसके बेसिस पे जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो सारा कुछ मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ कि किन किन टॉपिक से एक मार्च को क्वेश्चन देखे गए थे और यहाँ से और भी क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। तो जिनका भी आगे पेपर है वो इस वीडियो को जरूर देखकर जाइएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ज़्यादा समय मैं नहीं लूँगा, सीधे स्टार्ट करता हूँ। देखिए, एक तो टॉपिक आपका था टीचिंग एप्टीट्यूड से जो है शिक्षण के विभिन्न जो स्तर हैं वहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, इस समय भी देखने को मिल रहे हैं और विगत वर्षों में जब आपके पेपर हुए थे 2022 में, वहाँ पर भी शिक्षण के विभिन्न स्तर से अलग-अलग तरीके से प्रश्न बनाकर पूछे गए थे। सबके बारे में मैं डिटेल में आपको बताऊंगा, पहले अभी बता देता हूं कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। फिर यहाँ पर दूसरा जो है आपका अनुसंधान के सोपान यानी रिसर्च एप्टीट्यूड से जो अनुसंधान के सोपान है, किस प्रारूप में जो है रिसर्च को किया जाता है, वहां से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। प्रभावी संप्रेषण में बाधाएं क्या हैं, कम्युनिकेशन वाले यूनिट से जो प्रभावी आप जब बातचीत करते हो तो उस दौरान ऐसी कौन सी बाधाएं हैं जो उत्पन्न होती हैं और आपके प्रभावी संप्रेषण को बाधित करती हैं। फिर उसके बाद से नेक्स्ट जो है आपका ईमेल यानी टू सी सी बी सी सी का मतलब क्या है, ये आपका आईसीटी वाले यूनिट से यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। और ये आपका कम्युनिकेशन है, यहाँ पर ये रिसर्च एप्टीट्यूड है और ये आपका टीचिंग एप्टीट्यूड यहाँ पर है। इसके साथ ही साथ जब हायर एजुकेशन से यहाँ पर आपको जो है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के बारे में, ऐसा नहीं कि बस यही, इसके बारे में डिटेल में अब विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का जो आपका टॉपिक हायर एजुकेशन में, वहां पर कई तरीके के प्रश्न बनाए जा सकते हैं। फिर नेक्स्ट जो है यहाँ पर स्वयं, स्वयं प्रभा, ये भी आपका टीचिंग एप्टीट्यूड से क्वेश्चन यहाँ पर बनाया जा रहा है, बहुत ही ट्रेंडिंग क्वेश्चन है। स्वयं क्या है, स्वयं प्रभा क्या है। फिर उसके बाद से यहाँ पर आपका लोक विकास यानी कि पीडी वाले यूनिट से पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट से क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। सतत विकास लक्ष्य क्या है। तो अब एक एक करके सबके बारे में डिटेल बताऊंगा। और अभी आपका पेपर नहीं हुआ है तो आप इन टॉपिक को डिटेल में करके चले जाइएगा, यहां से क्वेश्चन आपको देखने को पेपर में मिल जाएंगे और एक तारीख को इन्हीं टॉपिक से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, जैसा कि पूछने पर पता चल रहा है। तो आइए एक एक करके सबके बारे में डिटेल में हम जान लेते हैं। सबसे पहले हम शिक्षण के जो विभिन्न स्तर है जहां से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण डिटेल्स हैं उसको हम जानते हैं। देखिए, शिक्षण के तीन स्तर हैं, शिक्षण को तीन लेवल पे जो है किया जाता है। एक तो आपका स्मृति स्तर होता है, मेमोरी लेवल, इसके बारे में मैंने पहले भी बता रखा है और भर भर के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में भी यहां से पूछे जा चुके हैं।
तो पहला जो लेवल होता है स्मृति स्तर, जिसको मेमोरी लेवल का कहा जाता है, ये जो छोटे बच्चे होते हैं उनको स्मृति या मेमोरी लेवल की जो है टीचिंग या शिक्षण किया जाता है और इसके मुख्य जो प्रस्तावक हैं वो हर्बर्ट महोदय हैं, ये आपको याद रखना है। इसके बाद से दूसरा नंबर जो आता है अवबोध या ग्रहण शक्ति स्तर, जिसको इंग्लिश में अंडरस्टैंडिंग लेवल भी कहा जाता है, और इसके जो मुख्य प्रस्तावक है वो मॉरिसन महोदय है। अवबोध का मतलब चीजों को समझना, स्मृति स्तर पर छात्र को ज्ञान दे दिया गया, अब वो सारी चीजें अगर उसके सामने आती है तो उसके अंदर एक समझ आ जाती है, क्योंकि उसके पास स्मृति स्तर पे ज्ञान जो दिया गया था। अब देखिए पर्टिकुलर एक एक करके अलग-अलग भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि स्मृति स्तर में जो है क्या होता है, मतलब स्मृति स्तर के लक्षण क्या है, विकल्प बना के अलग-अलग तरीके से, और कुछ स्टेटमेंट्स दे दिया जाएगा, ये किस स्तर का शिक्षण है, ऐसे पूछ लिया जाता है। तो ऐसे मत समझिए, क्वेश्चन कैसे भी मॉडिफाई करके आपसे पूछा जा सकता है। फिर इसमें आगे है चिंतन या विमर्शी स्तर, ये जो है टीचिंग का आपका ऊपर का सबसे लेवल होता है जहां पर छात्र चिंतन करने लगता है। तो इसको दो नाम से, चिंतन या विमर्शी स्तर, इसको याद रखना है, जिसको इंग्लिश में रिफ्लेक्टिव लेवल, अगर हिंदी में कंफ्यूजन हो तो अंग्रेजी वाले टर्म्स को याद रखना है। स्मृति स्तर को मेमोरी लेवल और अवबोध या ग्रहण शक्ति को अंडरस्टैंडिंग लेवल, और यहां पर जो नेक्स्ट है आपका लास्ट लेवल रिफ्लेक्टिव लेवल, जिसको हंट महोदय के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। उम्मीद करता हूं कि ये शिक्षण के विभिन्न स्तर आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनको मैं बताता हुआ चल रहा हूं। स्मृति स्तर जो छोटे बच्चे होते हैं उनको वहां पर ज्ञान दिया जाता है, इसमें पूरा जोर क्या होता है, छात्रों के माइंड में जो तथ्य है, ज्ञान है, उनको बैठाने का प्रयास किया जाता है स्मृति स्तर पर। इसमें किसी भी प्रकार की क्वेश्चन या क्वेरी नहीं होती है। फिर अवबोध स्तर पे जब उनको ज्ञान हो जाता है तब वो क्वेरी भी करते हैं, और उसके बाद से लास्ट जो आपका लेवल होता है चिंतन, जहां पर वो चिंतन करते हैं, समस्या सॉल्विंग उन्मुख होते हैं, यानी कि समस्या को सॉल्व करने के बारे में सोचते हैं। तो ये आपका तीन स्तर होता है। तो उम्मीद करता हूं ये आपको क्लियर हो गया होगा। आइए आगे देखते हैं इसमें नेक्स्ट जहां से क्वेश्चन पूछा जा रहा था वो है आपका अनुसंधान प्रक्रिया के सोपान, यानी कि रिसर्च एप्टीट्यूड से ये क्वेश्चन ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, कैसे भी घुमा फिरा के आपसे पूछा जाता है, स्टेटमेंट्स के फॉर्म में पूछ लेगा, रिसर्च के सोपान दे देगा, इसमें से कौन सा रिसर्च का सोपान नहीं है, या रिसर्च के क्रम को बेतरतीब मतलब अलग-अलग आगे पीछे लगाकर दे देगा और इसे क्रम से लगाइएगा। तो ये जो है आपके सामान्य जो रिसर्च के सोपान हैं या स्टेप्स हैं उनको आपको ध्यान रखना है। अगर आप रिसर्च करने जा रहे हो तो सबसे पहले आप जिन टॉपिक पे रिसर्च करने जा रहे हो वो किसी विषय से संबंधित हो सकता है, तो उसमें पहले समस्या की पहचान करना है, प्रॉब्लम को फाइंड करना है। फिर उसके बाद से दूसरा जो नंबर होता है साहित्य की समीक्षा करना होता है। फिर एक वैचारिक ढांचे को आपको तैयार करना होता है। तत्पश्चात आपको एक हाइपोथेसिस यानी कि परिकल्पना को बनाना होता है। और पांचवें नंबर पे जो आपका आएगा पहचान करना, जोड़ तोड़ करना और चर को नियंत्रित करना। और छह नंबर पे आपका आ जाएगा शोध डिजाइन करना। और सातवें नंबर पे अवलोकन और मापन के लिए उपकरणों का निर्माण करना। और आठवें नंबर पे नमूना चयन और डेटा संग्रहण। और नौवें नंबर पे डेटा विश्लेषण और उसका व्याख्या करना। ये अनुसंधान प्रक्रिया का आपका सोपान है।
और कई अन्य विद्वानों के द्वारा भी जो है शोध के प्रारूप या शोध का सोपान जो है बताया गया है। और इसमें एक और इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद करते हुए चलिएगा, मतलब इसको भी समझ लीजिएगा, स्लोटर के अनुसार है ये। आ, और अलग-अलग जो शिक्षाविद और मनोवैज्ञानिक है उनके अनुसार जो शिक्षण सॉरी शोध के जो सोपान बताए गए हैं, जिसमें सबसे पहले शोध विषय का चुनाव करना जो कि मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, और शोध समस्या को जानने के लिए क्षेत्र का सर्वेक्षण करना, तो आप जो है दूसरे साहित्य की समस्या, मतलब वही हो गया आपका जो भी समस्या है उसका सर्वेक्षण करना, संदर्भ ग्रंथ सूची का निर्माण करना। याद करिएगा ये दूस मतलब ऑर्डर मैं स्लोटर के अनुसार और अन्य जो शिक्षाविद हैं उनके अनुसार ये मैं बता रहा हूँ। संदर्भ ग्रंथ सूची का निर्माण करना तीसरे नंबर पे, और चौथे नंबर पे समस्या को परिभाषित या निर्मित करना, और समस्या के तत्वों का विविधीकरण और रूपरेखा निर्माण, और आंकड़ों से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष संबंधों के आधार पर समस्या के तत्वों का वर्गीकरण, समस्या के तत्वों के आधार पर आंकड़ों तथा प्रमाणों का निर्माण, वांछित आंकड़ों अथवा प्रमाणों की उपलब्धता का अनुमान लगाना, समस्या के समाधान की जाँच करना और आंकड़ों तथा सूचनाओं का संकलन करना, और आंकड़ों के विश्लेषण के लिए व्यवस्थित और नियमित करना, आंकड़ों तथा प्रमाणों का विश्लेषण एवं विवेचना करना और विवेचना प्रस्तुति के लिए आंकड़ों को व्यवस्थित करना, उदाहरणों तथा संदर्भों का चयन एवं प्रयोग करना, और लास्ट में आपका शोध प्रस्तुतिकरण के स्वरूप और शैली को विकसित करना। तो ये आपको याद रखना, ये काफी ज्यादा बड़ा है, लेकिन ये सारे चरण जो है आपको याद रहना चाहिए। आपसे क्वेश्चन यहाँ से बनाए जाएँगे निश्चित रूप से, पहले भी यहाँ से शोध के जो सोपान है क्वेश्चन पूछे गए हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सॉरी क्वेश्चन नहीं, अगला जो पॉइंट जहां से क्वेश्चन देखने को मिला, क्वेश्चन कराते कराते क्वेश्चन की ही आदत लग गई है। तो देखिए जो नेक्स्ट पॉइंट आपका था, यानी नेक्स्ट टॉपिक से जो आपको एक मार्च को क्वेश्चन पूछा गया था, प्रभावी संप्रेषण में बाधाओं से जो है यहाँ पर क्वेश्चन कम्युनिकेशन वाले यूनिट से है। तो देखिए जब भी आप प्रभावी संप्रेषण करते हैं तो वहां पर बहुत सारे ऐसे फैक्टर या बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, जब वो बीच में आती हैं तो आपका जो इंपैक्टफुल कम्युनिकेशन होता है प्रभावपूर्ण, वो कम हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर यही बोला गया कि संचार प्रक्रिया की विफलता के लिए अग्रणी जानकारी को समझने से रोकता है और उसे बाधा कहा जाता है। यानी कि ऐसे पॉइंट्स, ऐसे तत्व जो आप बातचीत कर रहे हो उस दौरान आ, सामने वाले जो श्रोता होते हैं उन्हें समझने से वो रोकता है, तो वही आपका बाधा का काम करता है। और इसमें जो है पर्यावरण बाधाएं सबसे पहले है। कुछ पर्यावरणीय स्थितियां जैसे कि शोर शराबा, अधिक भीड़, अत्यधिक गर्मी, ठंडा वातावरण, उपयुक्त माध्यम आदि जो है ये आपके पर्यावरणिक बाधाएं हैं जो आपके प्रभावी संप्रेषण में, जैसे कि मान लीजिए कि आप कहीं पे किसी अहम मुद्दे पे बातचीत कर रहे हैं या भाषण दे रहे हैं, बहुत शोर शराबा वहां हो रहा है, तो जो इन्फॉर्मेशन या जो बातें आप बता रहे हो सामने वाले तक नहीं पहुंच पाएंगी और उसके बीच में बाधा के रूप में क्या काम कर रहा है, शोर शराबा। फिर उसके बाद से शारीरिक बाधा है, इसका कारण किसी व्यक्ति की अस्वस्थता, खराब स्वस्थता, आंखों की रोशनी कम होना, सुनने की समस्या आदि हो सकती है। तो शारीरिक बाधाओं के अंतर्गत आप समझ ही पा रहे हैं, कोई व्यक्ति जब अस्वस्थ रहेगा, उसके स्वास्थ्य में कोई प्रॉब्लम होगी तो वो प्रभावी तरीके से बातचीत नहीं कर पाएगा। शब्दार्थ बाधाएं या अर्थों के अंतर के कारण उत्पन्न हो सकती हैं अर्थ को समझने के संदर्भ में, और सांस्कृतिक भी बाधाएं होती हैं, अलग-अलग जो है रीजन और कल्चर और क्षेत्र से जो है जो श्रोता होते हैं, जो लोग हैं वो बिलोंग करते हैं, और मनोवैज्ञानिक बाधाएं भी यहाँ पर हैं। तो प्रभावी संप्रेषण में ये कुछ महत्वपूर्ण बाधाएं हैं जिनको याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो अब नहीं बनेगा, इतने सारे मैंने पॉइंट्स इसमें बता रखे हैं, कैसे भी मॉडिफाई करके आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो जिनका आगे एग्जाम है इस वीडियो को जरूर देख के जाइएगा, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलने वाला है। आइए आगे देखते हैं। अब आगे देखिए, यहां पर आईसीटी वाले यूनिट से ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था और पहले भी ये पूछा जा चुका है। अब ऐसा नहीं कि यहां पर एक ही क्वेश्चन आपका बनेगा। ईमेल का जो एक टॉपिक है आपका आईसीटी वाले यूनिट में, ये मतलब कई बार जो है क्वेश्चन मॉडिफाई कर करके आपसे पूछा गया कि मतलब टू का मतलब क्या है, यहां पर सीसी का मतलब क्या है और बीसीसी का मतलब क्या है। इसको बस आपको समझ लेना है। टू का मतलब क्या होता है, तो टू क्षेत्र यह आपके ईमेल के मुख्य प्राप्तकर्ता के लिए होता है। जब भी आप ईमेल लिखते हो और किसी व्यक्ति को भेजते हो तो टू वाले सेक्शन में आप उसका ईमेल आईडी मेंशन करते हैं, तब वो उस व्यक्ति तक मेल चला जाता है। मेल में आपका कुछ भी इमेज हो सकता है, कुछ जानकारी हो सकती है, कुछ सूचना हो सकती है। ये आप टू तो समझ गए कि जिस व्यक्ति को आप मेल भेजना चाहते हैं, जो टू वाला सेक्शन ईमेल में दिया जाता है उसमें आप उसका ईमेल आईडी डाल देते हैं। और सीसी का मतलब समझ लेते हैं, इस क्षेत्र का अर्थ होता है कार्बन कॉपी। अगर आप चाहते हो कि जो टू को मेल भेज रहे हैं वही मेल किसी और व्यक्ति को भेजे, तो नीचे ही आपको टू के सीसी, अ, मतलब सी और सी का ऑप्शन मिल जाता है, जिसको कार्बन कॉपी कहते हैं। यानी कि फिर से आपको टाइप करने की आवश्यकता नहीं है। अगर वही मेल आपको किसी और व्यक्ति को भेजना है तो सी, सी वाले विकल्प में जो है आपको जिस भी व्यक्ति को यही मेल भेजना है उसका ईमेल आईडी मेंशन कर देना, वो आपका चला जाएगा। अब देखिए, इसमें यही बातें मैंने बताई थी कि इसका उपयोग किसी ईमेल में द्वितीयक प्राप्तकर्ता को शामिल करने के लिए किया जाता है। और जो बीसीसी है इसका फुल फॉर्म जो होता है, अ, ब्लाइंड कार्बन कॉपी इसको कहा जाता है। और देखिए इसका इस्तेमाल क्यों होता है, अ, इसका उपयोग किसी व्यक्ति को ईमेल की एक प्रति भेजने के लिए किया जाता है और इसके बारे में प्राप्तकर्ता को बताए बिना, यानी कि बीसीसी क्षेत्र में उल्लेखित प्राप्तकर्ता की पहचान उसी ईमेल को प्राप्त करने वाले अन्य प्राप्तकर्ताओं से छिपाई जाती है। तो सिंपली आप इस तरीके से समझिए कि बीसीसी का मतलब होता है टू समझ में आ गया, सीसीसी आपको समझ में आ गया। ब्लाइंड कार्बन कॉपी का मतलब किसी ऐसे व्यक्ति को वही मेल आप भेजना चाहते हो जो कि सीसीसी यानी कि कार्बन कॉपी वाले व्यक्ति या टू को न पता चले, तो आप बीसीसी वाले विकल्प में उसका ईमेल आईडी मेंशन करोगे और सीसीसी और टू को बिना पता चले जो है यहां पर बीसीसी वाले ईमेल आईडी में जो है आपका वो मेल चला जाएगा। तो उम्मीद करता हूं ये भी समझ में आ जाएगा। तो अलग-अलग तरीके के ये फीचर्स हैं, बहुत लोग इसका इस्तेमाल भी करते हैं। तो यहां से भी क्वेश्चन कईयों बार जो है आपसे एग्जाम में पूछा गया है। आइए आगे देखते हैं इसमें।
अब अगला जो पॉइंट इसमें है आपका विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से, यहाँ पर तो ये हायर एजुकेशन से मोस्ट जो है सेलेक्टिव और बहुत ही फेवरेट जो है एग्जामिनर का क्वेश्चन यहाँ से बनता है। घुमा फिरा के क्वेश्चन एक आपसे हायर एजुकेशन में पूछ लिया जाता है। ये भी क्वेश्चन यहाँ से भी क्वेश्चन आपको पीछे अभी एग्जाम जो कंडक्ट हुआ देखने को मिले हैं। अब देखिए, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना कब हुई। तो आपको याद रखना है कि 4 नवंबर 1948 को भारत सरकार द्वारा विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी। तो यहाँ पर याद करने योग्य ये बात है कि जो आपका विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है उसकी स्थापना की शुरुआत सबसे पहले कैसे हुई थी। तो सबसे पहले जो है आपका आज़ादी के बाद जो है 4 नवंबर 1948 को भारत सरकार के द्वारा जो है विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी। और किसकी अध्यक्षता में किया गया था, तो एस राधाकृष्णन की अध्यक्षता में जो है ये विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी। उसके बाद से विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। ये आपको याद रखना है। उम्मीद है कि आप समझ पा रहे होंगे। और उसके बाद से जो इसमें पॉइंट है, राधाकृष्णन आयोग की सिफारिश के कारण विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना हुई थी। मतलब इन्हों, इन्होंने ही सिफारिश की थी। और आयोग ने अगस्त उन्नीस सौ उनचास में एक रिपोर्ट प्रस्तुत की थी जिसमें उच्च शिक्षा के कई पहलुओं के बारे में बताए गए थे। और इसके साथ ही साथ आपको जो पॉइंट इंपॉर्टेंट जो डेट है विश्वविद्यालय अनुदान यानी कि यूजीसी के स्टेब्लिश, मतलब इसको स्टेब्लिश करने में, तो वो डेट आपका है 1956। ये डेट आपको याद रखना, 1956 में जो है इसको जो है स्थापित किया गया था। किसको? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। अगर आपसे पूछा जाए कि विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो 4 नवंबर 1948। लेकिन जब यूजीसी के बारे में पूछे तो आपको 1956 वाला ये डेट याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। उम्मीद है कि ये समझ में आ रहा होगा आपको। आइए आगे देखते हैं इसमें। अगला जो इसमें पॉइंट है वो है आपका स्वयं, यानी कि ये जो है आपका टीचिंग एप्टीट्यूड से ये जो ट्रेंडिंग टॉपिक है जहां से क्वेश्चन बन रहे हैं यहाँ पर टीचिंग एप्टीट्यूड से, स्वयं, स्वयं प्रभा से। तो देखिए स्वयं के बारे में हम जान लेते हैं। तो इसका सबसे पहले तो फुल फॉर्म आपको याद रखना है। अगर फुल फॉर्म पूछा जाए तो study web web of active learning for young aspiring minds जो है इसका फुल फॉर्म होता है स्वयं का। और यह एकीकृत मंच है जो स्कूल नौवीं से लेकर बारहवीं तक के और इसके साथ ही साथ स्नातकोत्तर स्तर तक ऑनलाइन पाठ्यक्रम प्रदान करता है। यानी कि स्वयं एक प्रकार का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां पर विभिन्न विषयों से संबंधित कोर्सेज होते हैं। और इसमें स्टैंडर्ड्स क्या है, नौवीं से बारह, मतलब नौ से बारह, कक्षा नौ से लेके बारह तक, और इसके साथ ही साथ स्नातक और स्नातकोत्तर के पाठ्यक्रम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद से आगे इसमें मैंने बताया कि अब तक स्वयं पर दो हज़ार सात सौ उनहत्तर बड़े पैमाने के ऑनलाइन कोर्सेज जो है इस पे लाए गए हैं। और इसके साथ ही साथ जो है ऑनलाइन पाठ्यक्रमों का उपयोग न केवल छात्रों द्वारा बल्कि शिक्षकों और गैर छात्र शिक्षकों द्वारा भी जीवन में कभी भी इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से इस्तेमाल किया जा सकता, मतलब।
इनरोल होकर जो है सीखा जा सकता है। मतलब ऐसा नहीं कि बस छात्र ही और जो पास आउट हो चुके हैं वो फिर से लर्निंग अगर करना चाहते हैं तो उन लोगों के लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है, इन कोर्सेज में इनरोल हो सकते हैं और जो शिक्षक हैं वो भी इन कोर्स में इनरोल होकर सीख सकते हैं। तो यहाँ पर ये पॉइंट्स आपको याद रखना है। और फिर एनसीईआरटी कक्षा 9 से लेके 12 तक के लिए 12 विषयों में स्कूल शिक्षा प्रणाली हेतु बड़े पैमाने पर ऑनलाइन पाठ्यक्रमों यानी कि मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स के माध्यम से जो है विकसित किया गया, जिससे कि स्वयं जो है अपने कंट्री लेवल पे एक प्लेटफॉर्म है जहां पे ये सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल होते हैं। लेकिन जो मूक्स होता है यहां से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, जिसका फुल फॉर्म है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह प्लेटफॉर्म है जहां पर जो है कोर्स में इनरोल होकर आप कोर्स को कर सकते हैं। फिर इसके बाद से ये 12 विषय अकाउंटी अकाउंटेंसी, व्यवसायिक अध्ययन, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, आर्थिकी, इतिहास, भूगोल, गणित, भौतिकी, राजनीति विज्ञान, मनोविज्ञान और समाजशास्त्र, ऐसे विषय जो है यहाँ पर शामिल है, ऐसे विषयों से संबंधित कोर्स। और पहली बार 12 पाठ्यक्रम शुरू किए गए हैं इसमें, और इसमें विभिन्न पाठ्यक्रमों के लगभग 22,000 छात्र जो है पंजीकृत से। ये सारे डिटेल्स आप पढ़ सकते हैं, लेकिन ये ऊपर वाले जो मैंने डिटेल्स बताए वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आपको देख लेना है। अब इसमें हम स्वयं प्रभा के बारे में जान लेते हैं। देखिए स्वयं प्रभा और स्वयं दोनों एकदम अलग है, तो दोनों को आपको अलग तरीके से देखना है। स्वयं प्रभा में देखते हैं, यह जो है ट्वेंटी फोर गुणे सेवन आधार पर देश में सब, सभी जगह डायरेक्ट टू होम के माध्यम से 32 उच्च गुणवत्ता वाले शैक्षिक चैनल प्रदान करने का एक एकल पहल है। याद रखना है कि स्वयं क्या है, 32 डीटीएच चैनलों वाला एक आपका ऑनलाइन लर्निंग का प्लेटफॉर्म है जो ट्वेंटी फोर गुणे सेवन उपलब्ध है। आप कभी भी जो है इसे देख सकते हो। और ये किसके द्वारा प्रसारित किया जाता है, यानी कि ये जो 32 डीटीएच चैनल है किस सैटेलाइट के माध्यम से प्रसारित किए जाते हैं, तो ये जी सैट 15 सैटेलाइट के माध्यम से इनका संचालन होता है, ये याद रखना है। और इसमें पाठ्यक्रम आधारित पाठ्य सामग्री होते हैं जो विविध विषयों को कवर करते हैं। और इसका प्राथमिक उद्देश्य गुणवत्ता वाले शिक्षण संसाधनों को दूर दराज के क्षेत्रों तक पहुंचाना है। यानी बेसिकली इसका उद्देश्य क्या, अगर आपसे पूछे तो दूर दराज के जो इलाके हैं वहां पर भी गुणवत्तापूर्ण क्वालिटी एजुकेशन जो है पहुंचाया जा सके 32 डीटीएच चैनलों के माध्यम से, जिसको जी सैट 15 सैटेलाइट से संचालित किया जाता है और ट्वेंटी फोर गुणे सेवन आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। आइए आगे देखते हैं। अब एक जो क्वेश्चन यहां से पूछा जा रहा था सतत विकास लक्ष्य यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से, ये आपका पीडी वाले यूनिट के अंतर्गत आ जाएगा, तो इसको भी आपको देख कर जाना है। यहां से कैसे भाई घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। एग्जामिनर जो है जो टॉपिक्स हैं वहां से क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जा चुके हैं विगत वर्षों में, बस क्वेश्चन को मॉडिफाई करके यहां से क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। अब देखिए वर्ष 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की 70वीं बैठक में 2030 सतत विकास हेतु एजेंडा के तहत सदस्य देशों द्वारा 17 विकास लक्ष्य अर्थात एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल तथा यहां पर जो शामिल देश हैं वो एक सौ उनहत्तर प्रायोजन अंगीकृत किए गए देश जो है इसमें शामिल है। मतलब ये जो आपके सारे देश हैं एक सौ उनहत्तर ये जो देश है इस मतलब ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंतर्गत जो उद्देश्य डिसाइड किया उनको पूरा करने के लिए ये आपके इसमें अंगीकृत किए गए हैं। और सतत विकास क्या है इसके बारे में जानते हैं। पर्यावरण तथा विकास पर विश्व आयोग उन्नीस के अंतर्गत ब्रांटलैंड कमीशन द्वारा जारी रिपोर्ट उन्नीस सौ सतासी के अनुसार आने वाली पीढ़ी की अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु विकास का मतलब ये जो आपका सतत विकास है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, यानी कि हम अपने डेवलपमेंट या विकास को इस प्रकार से करें कि अपने लिए भी संसाधन का इस्तेमाल कर पाएं और आने वाली जो पीढ़ियां हैं उनके लिए भी संसाधन को जो है बचा कर रख सके। लेकिन ऐसा नहीं है, बहुत सारे गोल डिसाइड किए गए हैं और उनको अभी कंप्लीट नहीं किया गया है और ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है इसको एक्सटेंड किया गया है। जैसे कि 2015 में ये आपका खत्म हुआ और उसके बाद से 2015 से 2030 के बीच में उसको एक्सटेंड कर दिया गया। तो उम्मीद है कि डिटेल्स आपको क्लियर हो रहा होगा और इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उनको भी देख लेते हैं। ये भी आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से ही है। अब देखिए इसमें यहां पर मैंने क्या बताया है कि आपका जो है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल की अवधि जो है 2015 में खत्म हो गई थी और पर्यावरण सुरक्षा के साथ मानव विकास हेतु संयुक्त राष्ट्र का एजेंडा 2030 जिसमें 17 विकास लक्ष्य निर्धारित किए, यानी 2015 को आपका खत्म हो गया था और उसके बाद से फिर से इसको एक्सटेंड किया गया जिसमें 17 विकास लक्ष्य को शामिल किया गया था, जिसमें गरीबी के सभी, सभी रूपों को जो है पूरे विश्व से समाप्त करना है, भूख की समाप्ति, खाद्य सुरक्षा, बेहतरीन पोषण, टिकाऊ कृषि, इसके बारे में मैंने पहले भी बता रखा है। ये सारा कुछ आप देख सकते हैं। यहाँ से एक एक पॉइंट उठाकर क्वेश्चन बना लिया जाता है, तो इन पॉइंट्स को आप वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा। अब नीचे भी यहाँ पर है ये सारा, तो इसको आप देख लीजिएगा। सारा पढ़ूंगा, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये सारे डिटेल्स आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गए होंगे। और निश्चित रूप से जो मैंने यहाँ पर पॉइंट्स बताए हैं वो अभी 1 मार्च को जो आपका पेपर हुआ है वहाँ पर इन पॉइंट से जो है क्वेश्चन देखने को मिले हैं और मैंने डिटेल में आपको सारा कुछ बताया। और आगे जो आपके एग्जाम्स होने वाले हैं यहाँ से और भी मॉडिफाई होकर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बाकी किसी पॉइंट्स में जो तथ्य मैंने बताया उसमें अगर किसी भी प्रकार का संशय या दुविधा या आपकी क्वेरी उठते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में निसंकोच पूछिएगा। ऐसा नहीं कि मैं बहुत ही परफेक्ट कर रहा हूं, कुछ भी पॉइंट्स टाइपिंग में या कुछ भी मिस्टेक्स हो सकते हैं तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में मुझसे क्वेरी करके पूछ सकते हैं, मैं उसे क्लियर करने का प्रयास करूंगा। बाकी उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और ऐसे ही एनालिसिस या जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उन सारे क्वेश्चन को मैं आपको कराने का प्रयास करूंगा और उनके डिटेल्स को बताऊंगा ताकि वहां से फिर से मॉडिफाई होकर क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो आप बड़ा आसानी के साथ उसे बना लें। और दोस्तों वीडियो कहीं से भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है इन चीज़ों को कलेक्ट करने में, आ, मतलब कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उन टॉपिक को मेंशन करना, फिर उनके डिटेल्स को आ, कवर करना। तो आप लाइक करोगे तो हमारा मोटिवेशन बना रहेगा और इसके साथ ही साथ जो है हम ऐसे ही कंटेंट आपको और प्रोवाइड करेंगे। तो लाइक करके जो है इसे शेयर करिएगा जरूरतमंद दोस्तों के साथ, ताकि उनका अगर अभी एग्जाम नहीं हुआ है तो वो देख कर इन टॉपिक को जाए, निश्चित रूप से यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और अगर आपने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सॉल्व किया होगा तो इसमें जितने भी टॉपिक हैं, ऐसा नहीं कि यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछे गए, अलग-अलग तरीके से पूछे गए हैं, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन आपको पहले भी पूछे गए हैं। तो वीडियो को लाइक करके इसे शेयर कर दीजिएगा ताकि जरूरतमंद दोस्तों को इससे फायदा मिल जाए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको आपको प्रेस कर लेना है न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन को पाने के लिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।